ओके स्टूडेंट्स, सो आज जो है, आज का लेक्चर जो है वो instantaneous power supply to the inductor. So हम जानते हैं P is equal to I V, और I को हम अगर इंडक्टिव केस में लिखेंगे तो I M is equal to sine omega t minus pi by two, यानी 90 डिग्री लैगिंग होगा current, and V M is equal to sine omega t. So हम इसको लिख सकते हैं minus I M V M cos omega t into sine omega t, because sine omega t minus pi by two क्या हो जाएगा, माइनस कॉस ओमेगा टी, और cos omega t into sine omega t को हम लिख सकते हैं half into sine two omega t. अब साइन टू ओमेगा टी पूरे एन पाई में जो है वो ज़ीरो होगा, तो पी एल जो है वो भी ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि अगर sine two omega t zero है तो सभी ज़ीरो हो जाएंगे ज़ीरो से मल्टीप्लाई होने के बाद। यानी एवरेज पावर सप्लाई जो होगा इंडक्टर में वो क्या हो जाएगा, कंप्लीट साइकिल के लिए ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, रजिस्टिव में भी ज़ीरो हुआ था, इसमें भी ज़ीरो है। अब आगे चलते हैं, AC voltage applied to a capacitor. तो ये कैपेसिटिव सर्किट है, हमने कैपेसिटर बनाया हुआ है, यानी अगर हम वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो चार्ज का ट्रांसफ़र होगा कैपेसिटर में, जिसकी वजह से वहाँ पे भी एक वोल्टेज जनरेट हो जाएगा। और जब कैपेसिटर फुल्ली चार्ज हो जाएगा तो जो उसमें करंट है वो क्या हो जाएगा, ज़ीरो की तरफ जाने लगेगा। तो हमने वोल्टेज लिया हुआ है V is equal to V M sine omega t. तो कैपेसिटर का जो कैपेसिटेंस आएगा, वोल्टेज जो इंस्टेंटेनियस वोल्टेज होगा V is equal to Q by C, ये होगा। उसके बाद हम बात करेंगे कि V M is equal to sine omega t, यानी हमने वैल्यू पुट कर दी वोल्टेज की, is equal to Q by C. So हम उसको इस तरह से लिख सकते हैं Q is equal to integration of I into d T, because I is equal to d V over d T, d Q over d T होता है। Q की वैल्यू हम पुट करेंगे d C V M sine omega t into d T upon d T. Integrate, oh sorry, differentiate करेंगे तो I is equal to omega C V M cos omega t.
So I is equal to omega C V M sine omega t plus pi by two, यानी यहाँ पर प्लस साइन आ जाएगा क्योंकि यहाँ पे कॉस ओमेगा टी है, अगर माइनस साइन लगाएँगे तो माइनस कॉस ओमेगा टी हो जाएगा। तो यहाँ पर हम ये देखेंगे कि I am को हमने यहाँ पे लिखा है, यानी वी सी वी एम को हमने I am लिख दिया, तो I am क्या है, ओमेगा सी वी एम, या फिर हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं I M is equal to V M over one by C omega. और सी ओमेगा यानी ओमेगा सी को हम क्या लिख सकते हैं, X C is equal to one by omega C, और एक्स सी को हम कहते हैं कैपेसिटिव रिएक्टेंस, ठीक है। अब हम फेजर डायग्राम बनाएँगे यहाँ पर, तो फेजर डायग्राम में हम देख रहे हैं कि वो पाई बाई टू जो है वो प्लस में है, यानी आई जो है वो लीड करेगा, किसका, वोल्टेज का लीड करेगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे 90 डिग्री लीड हो रहा है, जहाँ पर वोल्टेज जीरो है वहाँ पर करंट जो है वो क्या है, करंट जो है वो 90 डिग्री है। आप ग्राफ में देखें, और इसी तरीके से हमने यहाँ पर फिर ये पोलर डायग्राम भी बनाया हुआ है, यानी उसको हमने, तो इसको हम फेजर डायग्राम भी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बना दिया है, हमने रजिस्टिव सर्किट में इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा है, तो सेम एक्सप्लेनेशन यहाँ भी होगा, ठीक है। अब इस केस में तो हम देख सकते हैं कि करंट जो है वो लीड करेगा वोल्टेज को कैपेसिटिव सर्किट में, कितना लीड करेगा, पाई बाई टू, ठीक है। और उसके बाद हम बात करेंगे instantaneous power supply to the capacitor. तो पावर जो है हम लिख सकते हैं आई वी, और यहाँ पर हमने I am जो है वो कॉस ओमेगा टी हो गया है, क्योंकि हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया था साइन ओमेगा टी को, और वोल्टेज जो है वो साइन ओमेगा टी में ही रहा, तो I M V M sine two omega T हो गया, तो यहाँ पे भी पी सी ज़ीरो होगा, यानी यहाँ पर भी एवरेज पावर क्या है, over a cycle is zero. यानी हम ये देख सकते हैं कि तीनों केसेस में एवरेज पावर क्या है, जीरो है। तो मतलब ये हुआ कि एसी सर्किट में एवरेज पावर पूरे साइकिल के लिए जीरो होता है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में एलसीआर सर्किट पढ़ेंगे, यानी अभी तक हमने क्या पढ़ा था, आर, एल और सी को अलग-अलग पढ़ा था। अब एलसीआर तीनों को कंबाइन पढ़ेंगे और सीरीज में पढ़ेंगे। सीरीज एलसीआर सर्किट यानी पैरेलल एलसीआर सर्किट आपके कोर्स में नहीं है, आपके कोर्स में जो है आरसी सर्किट नहीं है, आपके कोर्स में एलसी सर्किट है आई थिंक उसमें रेजोनेंस के केस में आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो हम जो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे वो सीरीज एलसीआर सर्किट पढ़ेंगे। Okay, thank you.